हाय दोस्तों, T For channel में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आप सीखेंगे कि आप bank of broda me paise jama karne ka form आप कैसे भर सकते हैं, यानी कि cash deposit form आप कैसे भर सकते हैं। तो ये रहा मेरा फॉर्म, इसको मैं आपको हिंदी में और इंग्लिश में दोनों प्रोसेस आपको बताऊंगा, तो वीडियो को पूरा शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर दबाएगा। तो चलिए सबसे पहले हम सीखते हैं कि फॉर्म को हिंदी में कैसे भरा जाता है। तो हिंदी में फॉर्म भरने का मेथड या तरीका क्या है। सबसे पहले आपको पूछता है यहाँ पे दिनांक, यानी कि सबसे पहले आपको डेट डालना है कि आपने किस डेट को आपने फॉर्म को फिल किया है। ओके, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे जो दिनांक है उसमें आपको डेट आपको फिल कर लेना है। उसके बाद डेट आज जो है जैसे कि 20 तारीख ग्यारह महीना 2023। उसके बाद यहाँ पे नीचे यहाँ पे आना है ऊपर में, यहाँ पे देखिए आपने शाखा में जमा किया तो किस शाखा में आपने जमा किया, तो यहाँ पे बांद्रा के शाखा में हमने पैसे जमा किया तो यहाँ पे हम बांद्रा डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पे पूछ रहा है कि शाखा में है, यानी कि शाखा में है, यानी कि आपका अकाउंट किस शाखा में है। अगर आपका अकाउंट दूसरे शाखा में है तो यहाँ पे उसका नाम डाल देगा। तो मेरा सेम खाता और सेम आ, मैं पैसे जमा कर रहा हूँ तो सेम टू सेम हमने डाल दिया। अगर आप दूसरे जगह पे कहीं चले गए हैं और वहाँ से आप पैसे भेज रहे हैं अपने अकाउंट में तो आपको यहाँ पे अपने शाखे शाखा का नाम डालना है। ओके, उसके बाद आना है नीचे और ध्यान दीजिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि पूरा नाम। तो पूरा नाम में आपको जैसे कि मैंने रमेश कुमार लिखा है, पूरा नाम आप अपना डाल दीजिएगा जो भी आपके बैंक अकाउंट में नाम है। ओके, उसके बाद खाता संख्या यानी कि अकाउंट नंबर यहाँ पे आपको लिखना है बैंक में जो भी आपका अकाउंट नंबर है, तो यहाँ पे हमने अपना अकाउंट नंबर डाल दिया। उसके बाद ध्यान दीजिएगा यहाँ पे पूछेगा कि खाते के प्रकार, यानी कि आपका कौन सा खाता है, आपका सेविंग अकाउंट है या करंट अकाउंट है, यानी कि बचत खाता है या चालू खाता। तो यहाँ पे हमने बचत खाता, हमने सबका बचत खाता ही रहता है सेविंग अकाउंट, तो यहाँ पे बचत खाता हमने यहाँ पे डाल दिया है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा नीचे आपको नगद जमा, आप कितने पैसे कर रहे हैं। ओके, तो यहाँ पे उसका विवरण है, तो आपने कितने का नोट जमा किया है, तो मैंने 2000 का नोट अगर आप जमा कर रहे हैं तो 2000 का नोट तो अभी फ़िलहाल बंद हो गया है। तो अगर आप 500 का नोट जमा कर रहे हैं, 10 नोट या 20 नोट आपके पास 500 का है और 200 के कुछ नोट है, तो यहाँ पे आपको 200 के कितने नोट है यहाँ पे लिखना है और उसको मल्टीप्लाई कर देना है। जैसे कि 500 का 20 नोट मेरे पास है तो यहाँ पे 10,000 रुपये बनते हैं, तो हमने 10,000 यहाँ पे लिख दिया है। उसके नीचे टोटल करके 10,000 अमाउंट टोटल यहाँ पे हमने लिख दिया है और यहाँ पे डैश मार के इस तरीके से साइन दे दीजिएगा। उसके बाद देखिए ध्यान दीजिए यहाँ पे आपको जमाकर्ता के हस्ताक्षर, यानी कि जो भी पैसा जमा कर रहा है उसका यहाँ पे सिग्नेचर लगता है, तो अपना साइन यहाँ पे एक दे देगा। उसके बाद नीचे आना है और नीचे आने के बाद यहाँ पे ध्यान दीजिए टेलीफोन या मोबाइल नंबर, तो आपको टेलीफोन या मोबाइल नंबर एक यहाँ पे देना ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप मोबाइल नंबर देंगे तो अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है इसमें तो आपसे बैंक कांटेक्ट कर सकती है। ओके, तो यहाँ पे मोबाइल नंबर देना ज़रूरी है। ओके, नहीं तो फॉर्म एक्सेप्ट नहीं करेंगे।
उसके बाद यहाँ पे इस फॉर्म में कुछ भी नहीं फिल करना है। ये वाला जो है ये आपको चेक जब भरते हैं तो ये वाला कॉलम आपको फिल करने के लिए रहता है। ओके, तो इसमें कुछ भी आपको नहीं करना है। अब यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे आने के बाद ये वाला जो कॉलम है इसमें आपको सेम टू सेम आपका जहाँ आप जहाँ से आप पैसे जमा कर रहे हैं और आपका जहाँ शाखा है उसका नाम आप डाल देंगे। उसके बाद आपका पूरा नाम डालना है कि आपका क्या पूरा नाम है, तो हमने पूरा नाम यहाँ पे डाल दिया है। उसके बाद आपको खाता संख्या यानी कि अकाउंट नंबर क्या है आपका, उसको आपका अकाउंट नंबर को यहाँ पे आपको फिलअप कर देना है, भर देना है। ओके,
तो यहाँ पे अपना खाता संख्या डालने के बाद नीचे यहाँ पे खाते का प्रकार है, तो इसमें बचत खाता आपको डाल देना है, जो कि यहाँ पे आपने बचत खाता डाला है उसी बचत खाता को यहाँ पे सेविंग अकाउंट आपको बचत खाता लिख देना है।
उसके बाद आपका अमाउंट कितना आपने डाल रहे हैं वो दस हज़ार रुपये, और यहाँ पे नीचे भी नगद टोटल जोड़ करके दस हज़ार रुपये हमने डाल दिया। उसके बाद दस हज़ार केवल यहाँ पे आपको इस तरीके से लिख देना है। केवल लगाना आपको ज़रूरी है, जिस तरीके से ऑनली लगाते हैं उस तरीके से केवल आपको लगाना ज़रूरी है। उसके बाद आपका ये फॉर्म है वो पूरी तरीके से फिल हो गया है, जैसे कि आप देख रहे हैं। एक बार पूरा अच्छे से आप फॉर्म को देख लें कि किस तरीके से आप फॉर्म को आपको भरना है। ओके, तो इस तरीके से आप फॉर्म भरेंगे तो आपका फॉर्म एक्सेप्ट हो जाएगा। अब चलते हैं कि इंग्लिश में अगर आपको फॉर्म भरना है तो कैसे भरेंगे। तो चलिए हम इंग्लिश में फॉर्म भरेंगे तो कैसे भरेंगे, ये देखिए ध्यान दीजिए। ये फॉर्म इंग्लिश में इस तरीके से आपको भरना, भरना है, बिल्कुल ही जिस तरीके से आपने वो वाला फॉर्म भरा है उस तरीके से ही। ये जो छोटा वाला स्लिप रहता है, जो हिंदी में भी ये आपको छोटा वाला स्लिप है, ये जो है बैंक आपको दे देगी, यहाँ पे स्टम्प लगा देगी और ये जो स्लिप आपको दे देगी और ये स्लिप अपने पास रख लेती है बैंक। तो इसमें जो इंग्लिश वाला है इसमें भी छोटा वाला स्लिप बैंक अपने पास रखेगा और ये स्लिप आपको दे देगा। तो इस तरीके से सेम टू सेम आपको फिल कर लेना है, इंग्लिश या हिंदी में जो भी आप भरना चाहेंगे, सेम प्रोसेस है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।